तो आज की रेसिपी होने वाली है बहुत अमेजिंग और आपको बहुत बहुत पसंद आने वाली है। पास्ता, नूडल्स, मैगी तो आपने बहुत खाए होंगे, लेकिन कभी इस तरीके का नाश्ता आपने खाया है? यकीन मानिए ये नाश्ता आपने पूरे यूट्यूब में कहीं नहीं देखा होगा। इतना अमेजिंग, इतना हेल्दी और बच्चों का तो ऑल टाइम फेवरेट होने वाला है और बहुत ही आसानी से बनने वाला है। इतना अमेजिंग ये नाश्ता। और अगर आपने कहीं देखा होगा तो हमें ज़रूर कमेंट करके बताइएगा कि आपने ये नाश्ते की रेसिपी कहीं कहाँ देखी है। हमें तो यकीन है कि आपने कहीं नहीं देखी होंगी। तो अस्सलाम वालेकुम जी, बेस्ट कुक विद ahid में आपका स्वागत है। तो सबसे पहले हम क्या करेंगे, एक बाउल लेंगे, उसमें 250 ग्राम wheat flour लेंगे। आप नोट कीजिए यहाँ पर आप wheat flour के बना सकते हैं, मैदे के बना सकते हैं और बेसन के बना सकते हैं। आपको जो पसंद हो आटा वो आप इस्तेमाल कर सकते हैं। अब इसमें हम डालेंगे स्वाद अनुसार नमक, आपके टेस्ट के अकॉर्डिंग। टू टेबल स्पून भर के इसमें हम ऑयल डालेंगे। आप इसके अलावा देसी घी भी इस्तेमाल कर सकते हैं अगर अवेलेबल हो तो। अब इसे अच्छी तरीके से मिक्स करेंगे ताकि जो ये ऑयल है और आटा एक सा हो जाए। ऐसा कुछ नहीं है कि ऑयल कम ज़्यादा, लेकिन अगर आप इस मेजर से बनाएंगे ना तो परफेक्ट ये बनकर रेडी होगा। तो इसे अच्छी तरीके से हम मसल लेंगे ताकि ऑयल और जो ये आटा है एक सा हो जाए। अब इसमें थोड़ा थोड़ा करके पानी डालेंगे और आटे को अच्छी तरीके से नीट कर लेंगे। जो रोटियों के लिए हम आटा बनाता है ना, उसी तरीके का हमें इसे आटे को गूंदना है। कोई ज़्यादा पतला नहीं बनना, गूंदना, कड़ा नहीं गूंदना। बस रोटी के लिए हम जैसा आटा गूंदते हैं बस उसी हिसाब का ये आटा हमें गूंद कर रेडी करना है। बस इस आटे के लिए हमें काम इतना करना है कि इसे मसलना अच्छा है, एकदम चिकना डो बनाना है। तो 10 से 5 मिनट हम इसे मसलेंगे और इस तरीके का एकदम चिकना डो बना लेंगे। अब यहाँ पर ये जो नाश्ता है तो छोटा बड़ा आपके टेस्ट के अकॉर्डिंग आप बना सकते हैं। इसकी साइज़ जो है तो अगर छोटा बनाना है तो छोटा भी बना सकते हैं, बड़ा भी। अब इस तरीके का जो टमाटर सॉस का जो पाउच होता है ना, तो उसका हम ढक्कन लेंगे ऊपर का और उससे इस तरीके से एक छोटा सा पेड़ा बनाएंगे और उसे इस ढक्कन को बीच में दब प्रेस कर देंगे। बस इसी तरीके की हमें डिज़ाइन बनाना है। आप चाहते हो तो आप इसे पास्ता के शेप में भी बना सकते हैं, लेकिन हम इस टाइप की आज नई डिज़ाइन बनाएंगे। और अगर आपके पास में टमाटर सॉस के पाउच का ढक्कन ना हो तो कोई बॉटल का ढक्कन होता है ना, तो हम वो भी लेंगे। वो भी ना हो तो शरबत पीने की जो फोक होती है ना, उससे भी हम कर सकते हैं। तो जो हमारे पास में अवेलेबल हम कर सकते हैं। फिर से हम एक छोटा सा पेड़ा लेंगे, उसमें ये ढक्कन को प्रेस करेंगे और इस तरीके से बना लेंगे। अब सारे जो ये नाश्ते के पीसेस हैं हम इस तरीके से बनाएंगे और साइड में रख देंगे। अब ये सारे बन चुके, तब हम क्या करेंगे, गैस पर एक कढ़ाई रखेंगे, इसमें दो से तीन गिलास पानी लेंगे और पानी को अच्छी तरीके से बॉईल आने देना। यहाँ पर एक बात याद रखना कि हमें बॉईल आने के बाद में ये नाश्ता इसमें डालना है। अगर हम बॉईल नहीं आएंगे और ठंडे पानी में डालेंगे ना तो ये एकदम चिपचिपा हो जाएगा और हो सकता है कि ये मेल्ट भी हो जाए। तो इसलिए अच्छी तरीके से बॉईल आने देना है वाटर को और उसमें फिर ये नाश्ते के जो पीसेस हैं वो हम डालेंगे और 10 से 15 मिनट तक के हम वहीं पर खड़े रह के फुल फ्लेम पर इसे पकाएंगे। अब यहाँ पर बात का ध्यान इतना रखना है कि हमें फुल फ्लेम पर पकाना है, इसे स्लो फ्लेम पर नहीं पकाना।
अगर नाश्ते की क्वांटिटी अगर कम है तो ये पाँच मिनट में भी हो जाएगा और क्वांटिटी ज़्यादा है तो इसे टाइम भी लगेगा। अगर इस क्वांटिटी पे आप बनाएंगे तो दस से पंद्रह मिनट में आसानी से बन जाएगा। अब एक छन्नी लेंगे और छन्नी से इसे छान लेंगे। पंद्रह से बीस मिनट हो चुके थे और ये अच्छी तरीके से गल चुका था। इसे कोई ज़रूरत ही नहीं है देखने की, बस टाइमिंग के हिसाब से दस से पंद्रह मिनट आप रख लीजिए और इसे छान लीजिए, निथार लीजिए। इसमें वन टीस्पून भर के ऑयल डालेंगे और इसे नीचे ऊपर कर लेंगे ताकि सारा ऑयल इनमें लग जाए और एक दूसरे को चिपके ना। ऐसे तो बिल्कुल चिपकते नहीं है, लेकिन हमने थोड़ा सा सावधानी से करें तो और भी अच्छा। और फिर हम इसे साइड में रख देंगे। फिर अब एक कढ़ाई रखेंगे गैस पर, इसमें टू टेबल स्पून या वन टेबल स्पून जितना आपको ऑयल पसंद हो उतना यूज़ कर सकते हैं। यहाँ पर वन टेबल स्पून हमने ऑयल यूज़ किया है। और फिर इसमें हम क्या करेंगे, जो लहसुन होता है ना, लहसुन को एकदम बारीक बारीक चॉप कर लिए और चॉप किया हुआ लहसुन डालेंगे। आठ से दस कलियाँ लहसुन की चॉप की हुई है। ऐसे थोड़ा सा फ्राई करेंगे, इसमें कोई ऐसा नहीं है कि एकदम ब्राउन करना है, कुछ नहीं, बस इस तरीके से फ्राई करेंगे। अब इसमें ग्रेटेड जिंजर डालेंगे, जिससे हम, अगर आपके पास ग्रेटेड ना हो तो पिसा हुआ भी अदरक हम यूज़ कर सकते हैं, लेकिन ग्रेटेड की इतनी अच्छा अरोमा आता है और इतना अच्छा खाने में लगता है, ये बहुत अच्छा। अब यहाँ पर एक से दो प्याज को हमने बारीक चॉपर में चॉप कर लिया है। यहाँ पर थोड़ा मोटा मोटा प्याज नहीं चलेगा, हमें चॉपर में या फिर मिक्सी में चॉप कर लेना है। और फिर हम इसे इसमें डाल देंगे और इसमें सिर्फ दो से तीन मिनट लगेंगे, कोई इसे प्याज को गलाना नहीं है, पकाना नहीं। अब इसमें वन टेबल स्पून भर के वाइट तिल जो होते हैं ना वो डालेंगे। इतना अच्छा फ्लेवर आता है वाइट तिल से, अगर अवेली हो, अवेलेबल हो तो बिल्कुल डालें। अब ये नाश्ता डाल देंगे। देखिए गाइस कितना खिला खिला और अच्छा बना है, ऐसा कुछ नहीं है कि एक दूसरे को चिपका है। अब इसके अंदर सारे स्पाइसेस डालेंगे। तो यहाँ पे वन टीस्पून चिली फ्लेक्स डालेंगे, टेस्ट के हिसाब से आप कम या ज़्यादा कर सकते हैं। और इसमें रेड फूड कलर डालेंगे, ऑप्शनल है, अगर आपको पसंद हो तो डालिए, ना नहीं तो फिर स्किप भी कर सकते हैं। वन टीस्पून भर के हम सोया सॉस डालेंगे इसमें और टू टीस्पून भर के चीनी डालेंगे। चीनी का भी रेशो आपके टेस्ट के हिसाब से आप कम या ज़्यादा कर सकते हैं, लेकिन बहुत अच्छा लगता है ये रेशियो से डालें तो। टू टेबल स्पून भर के टमाटो सॉस डालेंगे और फिर हम क्या करेंगे, इसे अच्छे तरीके से फिर मिक्स करेंगे। मिक्सिंग अच्छी तरीके से करेंगे ना, ताकि नाश्ते को सारे स्पाइसेस अच्छी तरीके से लग जाए। स्पाइसेस वाला जो नाश्ता है बहुत ही ज़्यादा टेस्टी लगता है। इस रेसिपी को आप ज़रूर एक बार ट्राई कीजिएगा और हमें कमेंट बॉक्स में कमेंट करके बताइएगा कि आपको पूरे यूट्यूब में ऐसी नाश्ते की रेसिपी कहीं मिली क्या। अब इसमें सॉल्ट डालेंगे, सॉल्ट का वही अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग हम सॉल्ट डालेंगे। इसमें वन टेबल स्पून भर के विनेगर डालेंगे। विनेगर ना हो तो फिर हम इसमें एक से दो नींबू का रस भी डाल सकते हैं। अब इसमें वन टेबल स्पून भर के विनेगर डालेंगे और वन टीस्पून भर कर या वन टेबल स्पून भर के इसमें और फिर से वाटर भी डाल देंगे, ताकि नाश्ता अच्छी तरीके से अगर थोड़ा सा भी कच्चा भी रह गया तो अच्छी तरीके से पक जाए। अब इसे हम क्या करेंगे, अच्छे तरीके से मिक्स करेंगे और फिर एक बार इसमें फ्लेवर्स सारे चेक कर लेंगे। अगर कोई फ्लेवर्स की कमी हो तो हम ऊपर से भी इसमें डाल सकते। आप क्या करेंगे, आप सर्विंग डिश लेंगे अब और सर्विंग डिश में हम इसे निकाल लेंगे। तो लीजिए गाइस, यहाँ पर बहुत ही अमेजिंग और बच्चों को बड़ों को पसंद आने वाला नाश्ता रेडी है। तो I hope guys आपको ये सुपर डिलीशियस सी recipi पसंद आई हो। अगर आपको ये recipi पसंद आई हो ना तो प्लीज़ लाइक करना। आपके एक लाइक से हमें बहुत मोटिवेशन मिलता है और आपका एक कमेंट हमारे लिए बहुत मायने रखता है, तो इसलिए ज़रूर कमेंट कर कीजिएगा और लाइक कीजिएगा, शेयर कीजिएगा, सब्सक्राइब कीजिएगा। साइड में जो बेल बटन आता है उस कॉल पर क्लिक कर लेना ताकि आने वाले हर वीडियो का नोटिफिकेशन आपको मिलता रहे। अल्लाह हाफिज़।